हलो आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ हकलाने का इलाज सम्मोन उप्चार से मेरे कई पहले वीडियो में मैंने बताया कि हकला न जो है स्टटरिंग या स्टैमरिंग यह एक मानसिक बिमारी टेंशन के वज़े से यह बिमारी आती है स्ट्रेस चिंता टेंशन या ऐसे कोई घटना हुई कि जिसमें वो एकदम व्यक्ति बच्चा दब गया और बहुत उसको मेंटल शॉक बैठ गया तो उसमें वो हकलाना चलू कर देता है और वो धिरे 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 बढ़ते जाता है और जतना जादा उसके उपर प्रेशर आएंगा बच्चे के उपर सैकलाजिकल प्रेशर मतलब काम करने का प्रेशर या बहुत मतलब गुस्टा करने वाले पिताजी होंगे उनका प्रेशर या मार पढ़ रही है पिताजी से उसके वज़ए से मतलब यह हकलाने का जो प्राबलम है इसमें काफी सारी जो मतलब काफी सारी जो पेशेंट्स हमारे दिखते हैं ना उसमें दिखता है कि घर में ऐसा कोई तो भी बहुत ही अग्रेसिव या dominant व्यक्ति रहता है मतलब वो पिता जी होंगे या डादा जी होंगे ऐसा कोई तो भी व्यक्ति घर में रहता है कि जिसके वज़ए से हकलाना यह शुरू कर रहता है बच्चा तो इसमें मैंने बताया कि यह जो हकलाने का प्राबलम है इसमें मुँ में कुछ प्राबलम नहीं है ना गाल में प्राबलम है ना गले में प्राबलम है प्राबलम यहाँ है धिमाग में टेंशन है उसकी वज़ए से होता है यह लोग अकेले में अच्छी बात्चित कर सकते अकेले में अच्छा खाना का सकते हैं एक बार शुरू कर दिया काम मतलब बोलना शुरू कर दिया तो अच्छा बोल लेते हैं मगर बीच बीच में फिर हकलाते हैं या फिर शुरू करने के समय हकलाते हैं इसके उपनाटिजम सम्मोहन उपचार बहुत ही प्रभावी उपचार कि उसको सम्मुषित स्वसम्मुहन कैसा करना ही सिखाते हैं स्वसम्मुहन कैसे करना स्वसम्मुहन के लिए आराम कुरसी के ऊपर बैठना या लेटना या साधी कुरसी भी चलती है दिवाल पीछे होना और अपना सीर जो है वो दिवाल को पीछे टिकाना एकडम रिलाक्स बै है वो प्रसंद्घ गटना सामनेलाना कि जहाँ के सामनेलाना कि जहाँ वš बिच्चरा हकलाता है तो प्रसंद्घ है क्योंकि निवें ला उभड हां पेडला पूरविन का सेशन करना पड़ाए उसके लिए तो पछले रिवे hugs भोड़े продолж जो हिस्सा है बदन का वो रिलाक्स हो रहा है ऐसा बोलते जाना है जैसे पैर रिलाक्स हो गए गुटने रिलाक्स पंजे रिलाक्स दोनों पैर रिलाक्स पेट कमर पीट सीना दोनों कंदे है हाथ सीर मतलब पूरा बदन रिलाक्स है और फिर एक से दस्ता गिंती करना जैसे य किसी गिन्ती बढ़ते जाएंगी वैसा वैसा मैं रिलाक्स हो रहा हूं ऐसा बोलना और पूरा रिलाक्स होने के बाद में फिर आखु के सामने चित्र लाना कलपना चित्र लाइब, कैसा कि मैं लोगों से बात्चित कर रहा हूं, अधिकारी से बात्चित कर रहा हूं, पिता जैसे बात्चित कर रहा हूं, बड़े लोगों से बात्चित कर रहा हूं, और एक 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 शब्द शान्ती से बोल रहा हूं, लोग मेरा सुनके बहुत प्रभाविट हुए, उन्होंने भी जो मुझे मैंने जो बोला उसको हाँ बोला और मेरा जो मत था वो पूरा उनके सामने रखा और उन्हें उसको हाँ बोला ऐसा कोई भी मतलब situation लेना कोई घटना लेना बात्चीत करने की और लोगों के सामने जाके मैं ऐसा कर रहा हूँ ऐसी कलपना कर जाना कि जहां हकलाते हो बैठे कहा हो घर में बैठे हो और बार-बार-बार-बार-बार इस अपका समय आएंगा ना बाहर किसी के साथ में बात्चित करने का तो वहां एक दम शान्ति से आप बात्चित करेंगी और वैसा ही मैं बोलता हूं कि जैसा घर में खुद के उपर सम्मोन उ क्वाब है। और की इश्वा से भूल रहा है। ऐसी प्रेक्टिस करना और एक्चिली जब आप午 बोलते हो, यह फिले प्वेलाख्स रहने का है… एक्डम रेलाक्स रहे कि यह पुरा जयितुत है। शान्त यसे आप एक एक शब्द बोलते हैं ऐसा actually करना मतलब वास्तों में भी ऐसा करना और दुसरा घर में बैठे बैठे कलपना शक्ति में भी ऐसा करना ताकि बार बार जबाब करते हैं एक हजार बार जबाब करेंगे न मैं आपको guarantee से बोलता हूँ आप अब अच्छे हो हमें हमें सम्मोहल उच्यार बहुत्त प्रभाव उप्जार एक और समय के ऊपर असर करता है रह छिए उसको रिलेक्स होने के और और उससे रिलेक्स हो जाएंगा रिलेक्स हो गया तो आदमी आ और पर काम से शान्ती से शो भूमता है वैसा तो वैसा आद्मि अच्छे से बात कर सकेंगा चकigration इसको ब्रेक हो गज ऑन में उसको ब्लों ग्यां किया बना कोना तो उसकी सम्मोर्ण के अवस्ता में उसको रिलाक्सिक्त करएंगे तो उनका जिवन अच्छा अच्छा वो जाएंगा अच्छा वो जीवन जीएंगे और उनको जो एक quality life चाहिए उच्छतम दर्जा जीने का वो भी उनको मिलेगा और वो काफी अच्छी position भी हासिल कर सकेंगे तो ये वीडियो उनको शेयर करो सभी लोगों को जिनको ये problem है या आपको जो भी victim आलूम है उनको ये इलाज के लिए आपने बोलना चाहिए ताकि वो अच्छा जीवन जेंगे क्योंकि इसके लिए लोग psychiatrist के पास में मनुविकार के पास में आती नहीं मनुविकार तग्य के पास में आती नहीं उनको लगता कि मैं क्या पागल हो गया मगर अभी जब हम लोगों को श अच्छे हो जाते हैं अच्छे जीवन जीते हैं तो ये यूट्यूब पे लाइक करो शेर करो लोगों को बताओ थैंक्यू गरी मच्छ